नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the uses of groins? Groins के क्या यूजेज हैं? They prevent or slow down erosion and stop the long shore drift. This however can have bad knock on effect somewhere near. देखिए, ये पहले तो इरोजन को बन, कम करता है। ग्राइंड्स जो होते हैं वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में नदी के बहाव के बनाए जाते हैं। ये जो किनारों पे जो इरोजन होता है उसको कम करता है नदी के, और लॉन्ग शोर ड्रिप जो होते हैं, जैसे नदी द्वारा बहाई बहाकर लाए गए जो सेडिमेंट वगैरह होता है उसके कुछ लेयर टाइप की बन जाती हैं, उनको भी ये कम करता है। तो आप समझ चुके हैं कि ग्राउंड्स के क्या काम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the initial and final setting time of ideal cement mix? Initial और final setting time ideal cement mix का कितना होता है? देखिए, आइडियल सीमेंट मिक्स का 30 मिनट होता है और ऑलमोस्ट हर प्रकार के जो भी सीमेंट होते हैं उनका 30 मिनट ही इनिशियल सेटिंग टाइम होता है। पर देखा जाए देखा जाए तो जो मैसनरी सीमेंट होता है उसका 90 मिनट इनिशियल सेटिंग टाइम होता है और फाइनल सेटिंग टाइम जो आइडियल सीमेंट मिक्स का होता है 10 आवर्स होता है फाइनल सेटिंग टाइम। पर मैसनरी सीमेंट जो होता है उसका 24 आवर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए final setting time. Next question है, the portion of a brick cut across the width is called. कोई ब्रिक है उसके विड्थ के अक्रॉस यदि ब्रिक को काटा जाए तो इस पोर्शन को क्या कहते हैं? इस पोर्शन को बट या बैट कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what reinforcement are use in the process of pre stressing? Pre stressing के लिए कौन-कौन से रेनफोर्समेंट यूज किए जाते हैं? प्री स्ट्रेसिंग के लिए तीन टाइप के रेनफोर्समेंट यूज किए जाते हैं। एक होता है स्पेलिंग रेनफोर्समेंट, दूसरा इक्विलिब्रियम रेनफोर्समेंट और तीसरा ब्रूस्टिंग रेनफोर्समेंट। जो स्पेलिंग रेनफोर्समेंट होता है ये कंक्रीट ब्लॉक को बांधे रखता है, तो इस रेनफोर्समेंट को स्पेलिंग रेनफोर्समेंट कहते हैं। जो जिस कंक्रीट से प्री स्ट्रेसिंग बीम या कॉलम बनता है उसको बांधे रखना काम होता है स्पेलिंग रेनफोर्समेंट का। डिटेल से आप लोग पढ़ सकते हैं। जो इक्विलिब्रियम रेनफोर्समेंट होता है इसमें बहुत सारे, जैसे हम प्री स्ट्रेसिंग में बहुत सारे स्टील बार का यूज़ करते हैं, उसको प्री हम टेंशन या कंप्रेशन में डाल देते हैं पहले ही, तो प्री टेंशन में डाल देते हैं तो उसको प्री टेंशनिंग कहते हैं। तो उन सभी बार को इक्विलिब्रियम में ना एक साथ बांधे रखना के लिए जो रेनफोर्समेंट डाला जाता है उसको इक्विलिब्रियम रेनफोर्समेंट कहते हैं। ब्रूस्टिंग रेनफोर्समेंट इसलिए इसे कहते हैं, यदि जैसे प्री टेंशन में हमने कोई बार वगैरह डाली उसमें ज़्यादा टेंशन आ जाए तो उसको रिड्यूस करने के लिए जो रेनफोर्समेंट यूज़ किया जाता है प्री स्ट्रेसिंग में, जो ज़्यादा रेनफोर्समेंट के कारण जो स्ट्रेस आ जाती है उसको कम करने के लिए जो रेनफोर्समेंट यूज़ किया जाता है उसको ब्रूस्टिंग रेनफोर्समेंट कहते हैं। आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the common ways of demolition. Demolition के क्या कॉमन वेज हैं? एक होता है हाइड्रो, सेकंड प्रेशर और तीसरा डिसमेंटलिंग। डिसमेंटलिंग तीन टाइप के ये वेज हो सकते हैं डिमोलिशन। डिमोलिशन का मतलब यहाँ पे विध्वंस करना है या किसी बिल्डिंग वगैरह या कोई ब्रिज वगैरह जिसको तोड़ना है, तोड़ने के क्या-क्या मेथड हो सकते हैं कॉमन, तो वे तीन टाइप के हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain Q A and Q C. Q A और क्यू सी क्या है? क्यू ए यहाँ पे है क्वालिटी एश्योरेंस और क्यू सी होता है क्वालिटी कंट्रोल। क्वालिटी एश्योरेंस क्या होता है? Quality assurance is a set of activities to ensuring quality is in the process by which work are done. Quality assurance is the process of managing the managing for quality. जो हम जिस टाइप की हम क्वालिटी यूज़ कर रहे हैं वो सही से हो रही है कि नहीं हो रही है, जो एक्टिविटीज़ हम क्वालिटी में कर रहे हैं, क्वालिटी चेकअप के लिए जो हमने काम किए उसको सही से हो रहे कि नहीं हो रहे हैं, क्वालिटी कंट्रोल का को चेक करना ही हमारा क्वालिटी एश्योरेंस कहलाता है। और क्वालिटी कंट्रोल जो वो होता है जिसमें हम बहुत सारे एक्टिविटीज़ करते हैं अपने वर्क की क्वालिटी बढ़ाने के लिए, तो उसको हम कहते हैं क्वालिटी कंट्रोल। तो quality control, quality control is a set of activities for ensuring quality in the work. The, the activity focus on identify defect in the actual product, product produce product. Quality control is the use to verify the quality of output. जो आउटपुट हमारा आ रहा है काम से उसकी क्वालिटी चेक करना ही क्वालिटी कंट्रोल कहलाता है। मतलब, मतलब ये है कि क्वालिटी कंट्रोल जो हम लोग करते हैं, जो क्वालिटी यूज की जा रही है साइट पे या हमारे काम में, उसको चेक करना क्वालिटी एश्योरेंस कहलाता है। और जो क्वालिटी हम यूज़ कर रहे हैं वो और काम को बहुत अच्छे तरीके से किस टाइप से हम काम कर रहे हैं उसकी क्वालिटी निखार करना आना वही क्वालिटी कंट्रोल कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the ratio of grade M five, M seven point five, M ten, M fifteen, M twenty, M twenty, twenty five, M thirty, M thirty five, M forty. इनके क्या रेशियो होते हैं? देखिए एम फाइव का होता है एक पाँच दस, एम सेवन पॉइंट फाइव का होता है एक चार आठ, एम टेन का होता है एक तीन छः और एम फिफ्टीन का होता है एक दो चार और एम ट्वेंटी का होता है एक एक डेढ़ तीन और एम ट्वेंटी फाइव का होता है एक एक दो। और जो यहाँ पे और जो M thirty, M twenty, M thirty five और एम फोर्टी होते हैं वो डिजाइन मिक्स के अकॉर्डिंग इनका रेशियो बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the length of each fish plate is. Fish plate जो हम रेलवे में यूज़ करते हैं, रेल में यूज़ करते हैं, उसकी लेंथ कितनी होती है? तो लेंथ होती है उसकी चार सौ सत्तावन दशमलव दो एम एम, एम एम में होती है इसकी length. The real rail chair are use to fix. Rail chair किसके लिए यूज की जाती है? ये की जाती है डबल हेड रेल को फिक्स करने के लिए होती है। डबल हेड रेल का दो, दो हेड होते हैं इसके, सेमी होते हैं ऊपर और नीचे। यदि ऊपर वाला हेड घिस जाता है तो इसको पलट के हम ऊपर कर देते हैं। तो ये अब तो यूज नहीं होती है, पर पहले ये डबल हेड रेल यूज होती थी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज गंटिंग। गंटिंग मैंने आपको पहले वाले पार्ट में बता दिया है, आई होप आप लोग वहाँ से देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is a highly effective process for repairing concrete wall और डैमेज सरफेस। कंक्रीट वाल और डैमेज सरफेस को हाईली इफेक्टिव प्रोसेस एक है, वो क्या होती है? ये फ्लैट बेयरिंग होती है इनको रिपेयर करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the main purpose of using bearing plate is to. Bearing plate का क्या काम है? बेयरिंग प्लेट का काम है कि ये जो लोड आता है रेल पे उसको डिस्ट्रीब्यूट करना ज़मीन पे, और दूसरा ये है कि स्लीपर को टूटने से बचाना। तीसरा ये है आपके जैसे रेल होती है, दो रेल, उनको सफिशिएंट गेज के ऊपर रखना, मतलब बराबर दूरी पे रखा, रखना, एक फिक्स दूरी पे बनाए रखने, रखना बेयरिंग प्लेट का काम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how would you describe the soundness of cement. Soundness of cement से आप लोग क्या समझते हैं? Soundness cement, soundness of cement वो होती है जिसमें एक्सपेंशन ना हो, कितना वॉल्यूम चेंज हो रहा है सीमेंट का, और एक्सपेंशन के द्वारा कितना वॉल्यूम चेंज हो रहा है सीमेंट का, उससे हम लोग समझ सकते हैं साउंडनेस ऑफ सीमेंट क्या होती है। और साउंडनेस और सीमेंट को हम ली चैटलियर अपरेटस से निकालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, creeping of rail can be checked by using. Creeping of rail हम कैसे चेक करते हैं? ये एंकर की सहायता से चेक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज रिगिंग. रिगिंग क्या है? रिगिंग ये होती है जैसे कोई बोट वगैरह होती है, उसमें जो सेल, जो पर्दे, उसको सेल कहते हैं, उनको लगाया जाता है, तो उनको किसी डो, डोर या रस्सी से बांधा जाता है, तो उसको रिगिंग कहते हैं। ये इसलिए होता है कि बोट हमारी सही डायरेक्शन में जाए, इसलिए हम सेल का यूज़ किया जाता है, और इसको हम हवा के बहाव से अपने बोट की डायरेक्शन चेंज करते हैं। यहाँ पे civil engineering का क्वेश्चन तो है नहीं, पर एग्जामिनेशन में पूछ सकता है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the materials use in building a gravity dam. Gravity dam बनाने के लिए कौन-कौन से मटेरियल यूज किए जाते हैं? जनरली हम कॉम्पैक्टेड अर्थ या सॉइल का यूज करते हैं ग्रेविटी, ग्रेविटी डैम बनाने के लिए, पर जो हमारी बहुत ही ऊंचाई, ऊँचे ग्रेविटी डैम बनते हैं हम कंक्रीट का यूज भी करते हैं, और इसको सेव और भी सेफ बनाने के लिए हम स्पिलवे का यूज़ करते हैं। स्पिलवे वो होते हैं जो ग्रेविटी डैम का ओवरफ्लो पानी को हम बाहर निकालने की जो प्रोसेस होती है, जो स्ट्रक्चर बनाया जाता है, उसको हम स्पिलवे कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what the purpose of the gap in the road on this bridge. Bridge के ऊपर जो रोड होती है उसमें गैप क्यों दिया जाता है? तो वो एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट के लिए दी जाती है, जो कि टेम्परेचर के कारण रोड में आते हैं। तो यदि एक्सपेंड होगा तो उसका, अ, वॉल्यूम बढ़ेगा, तो जिस कारण डैमेज हो सकती है रोड। तो ये डैमेज ना हो इसके लिए हम लोग एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन जो दो प्रोसेस होती है रोड में, उसके लिए हम गैप देते हैं रोड के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on Indian railway minimum formation width in embankment for a single line of broad gauge. Broad gauge की जो मिनिमम फॉर्मेशन विड्थ होती है कितनी होती है रेलवे में, रेलवे के अनुसार, तो ये होती है 6.1 metre formation width. This device use to changing the direction of engine in called. जो चेंजिंग ऑफ डायरेक्शन, इंजन की डायरेक्शन चेंज करने के लिए एक डिवाइस का यूज किया जाता है, उसको क्या कहते हैं, तो वो टर्न टेबल का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the device provide to prevent the vehicles from moving beyond the end of rail at terminals is called. तो इसका आंसर आपका बफर स्टॉप होता है।